हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप सब? तो आज हम आपके लेके आए हैं demography census its features and function का पार्ट नंबर थ्री, जिसमें हम इस टॉपिक को समाप्त कर देंगे। मैंने आपको बताया था कि मैं आपको census पे दो लेक्चर प्रोवाइड करूंगा, लेकिन मैंने सोचा क्यों ना एक लॉन्ग वीडियो में ही आपको सब कुछ कवर करा दिया जाए ताकि आपके कम से कम टाइम में सिलेबस में कंप्लीट करा सकूं। बात करते हैं आज पार्ट नंबर थ्री की। आपको दो पार्ट ऑलरेडी प्रोवाइड कर दिए जिसमें हमने DEMOGRAPHY को डिटेल में पढ़ा। तो जिन्होंने वो लेक्चर नहीं देखे, आप ऊपर आई बटन को क्लिक कीजिए, उधर से आपको वो दोनों लेक्चर्स मिल जाएंगे। तो आज हमारा टॉपिक है census, जिसे हिंदी में जनगणना कहते हैं, ठीक है। उसके बारे में हम डिटेल पढ़ेंगे। तो पहले मैं स्टार्टिंग में बताता हूं हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। पहले हम census के बारे में पढ़ेंगे, लाया कौन इस देश में, इस दुनिया में कौन लाया, कौन फादर ऑफ इंडियन census है। फिर उसके बाद जो हमारा मेन चीज है कि that is its features. Features के बाद हम इसके फंक्शंस भी पढ़ेंगे। और जो मेन चीज इसमें जाने वाली है एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट जिसके रिलेटेड आपको क्वेश्चन आने वाला है, that is your overview of census 2011, जिसमें हम 2011 के ओवरव्यू के बारे में बात करेंगे कि कितना खर्चा हुआ, उसका मोटो क्या था, कितने फेसेस में हुआ, फिर उसका रिजल्ट क्या मिला, उसमें उन्होंने क्या क्या पाया, उसके बारे में हम बात करेंगे। फिर एंड में आज ही के लेक्चर में हम J&K का भी ओवरव्यू देखेंगे कि census में J&K का क्या बताया, और आपको मैं बताऊंगा कि क्लास फोर्थ के रिलेटेड भी इसमें से जो क्वेश्चन आया था उसको हमने कैसे अटेम्प्ट करना था। अब बात करते हैं census, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको हिंदी में बता दिया, इट इज नोन एज जनगणना। तो it derived from the word censere, Latin word, एक ही लेटिन वर्ड से निकाला है सिंसियर, जिसका मतलब है टू एस्टिमेट। पहला एमसीक्यू आपका इधर से ही बन सकता है कि जो census वर्ड है कहां से निकाला गया है, it is a Latin word. Latin word कौन सा? सिंसियर। और सिंसियर का मतलब क्या है? एस्टिमेट करना, ठीक है। अब census है क्या? census आपका वो मेथड है, ठीक है, जब मैं आपको स्टैटिस्टिक्स पढ़ाऊंगा ना उसमें आपको और क्लियर करूंगा। census आपका वो मेथड है जिसमें हम हर एक इंसान को कवर अप करते हैं, हर एक इंसान को पकड़ पकड़ के उसकी इंफॉर्मेशन लेते हैं। census का उल्टा तो है सैंपल। सैंपल में क्या होता है, अच्छा इतने ज्यादा लोग हैं, इसमें से एक दो बंदा ले लेता हूं, उससे इंफॉर्मेशन ले लेता हूं और उन्हीं को एनालाइज करके बाकियों की मैं इंफॉर्मेशन लगा लूंगा, इतना टाइम नहीं है मेरे पास। सैंपल में हम वो करते हैं। लेकिन census method कहता है चाहे दस करोड़ बंदा भी है उसकी आप स्टडी करोगे, चाहे पांच सौ करोड़ बंदा भी है, हर एक बंदे से आप उसका डाटा लोगे, हर एक बंदे से पूछोगे हाँ भाई तेरी एज कितनी है, हाँ भाई तेरा नेशनैलिटी क्या है, तेरा रिलीजन क्या है, तेरा नाम क्या है, ठीक है। तो वो कौन सा मेथड कहलाता है? Census. तो census का आपको मेन फीचर पता होना चाहिए that it covers every individual, हर एक इंडिविजुअल को कवर करता है। तो मेन चीज यही है इसके census के बारे में। तो एक डेफिनेशन पढ़ लेते हैं, that it is a complete enumeration of population और group at a time in at a point in time with respect to well defined characteristics. मतलब कि ये कंप्लीट एनुमरेशन है, उसका कंप्लीट एनालिसिस है, किसका? पॉपुलेशन का। At a point point of time, एक पॉइंट पे टाइम पे, जैसे कि आपको पता है census हर 10 साल बाद होती है, तो एक फिक्स पीरियड किया जाता है। इंडिया के जैसे 10 साल है, बाकी कंट्रीज का डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, मैक्सिमम का 10 ईयर्स ही है। With respect to well defined characteristics, और साथ में उनके वेल डिफाइंड कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में भी हम पढ़ते हैं। जैसे कि हमने किसी इंसान को पकड़ लिया, उससे हमने पूछा जनाब आपका नाम क्या है, आपकी एज क्या है, आपकी क्वालिफिकेशन क्या है, आपकी इनकम क्या है, आप अर्बन एरिया से नाता रखते हैं कि रूरल एरिया से नाता रखते हैं, और भी जो इंफॉर्मेशन आपकी बनती है लेने वाली, आपने वो इंफॉर्मेशन लेनी है, और उस मेथड को हम बोलते हैं census method. होप की क्लियर होगा। अब बात करते हैं census को, census टर्म पहली बार देने वाले कौन थे। हमने DEMOGRAPHY पढ़ा था, तो DEMOGRAPHY देने वाले पहले इंसान कौन थे आप सभी को याद होगा। वेरी फर्स्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था that demography is coined by Achille Gaillard, यही बताया था, कौन से ईयर में? 1855। लेकिन census टर्म देने वाले इंसान थे सर्वियस ट्यूलस। आप इसे याद कर लो या ऐसे याद कर लो, सर्विस, सर्विस से रिलेटेड नाम रख लो, ठीक है। अगर आपको मुश्किल लगता है ना सर्विस, आपको मैं सारा डाटा ऐसे याद कराऊंगा कि आपके लेक्चर के एंड तक आपको खुद याद होगा, ठीक है। तो term given by Servius Tullius. Next था फर्स्ट मॉडर्न census वर्ल्ड में कब हुए, ठीक है। पहले क्या होता था, पहले census पता है क्यों होते थे, census वर्ड का असली में उत्पन्न कहां से हुआ? पहले क्या होता था, जो राजा महाराजा थे या उधर के रूलर्स थे वो क्या करते थे, टैक्स इंफॉर्मेशन के लिए, टैक्स के बारे में मैंने आपको अकाउंटेंसी में पढ़ाया, टैक्स इंफॉर्मेशन के लिए वो क्या करते थे, डाटा कलेक्ट करते थे। हाँ भाई तेरा टैक्स देने वाला बनता है, तभी वो census करते थे, ऐसे वो census नहीं करते थे, ठीक है। तो वो मॉडर्न census नहीं माने गए। लेकिन अब मॉडर्न census पहला कब हुआ, तो अगर आपसे इधर क्वेश्चन पूछा जाए तो आपने बताना है sir modern census first time हुआ था यूएसए में, वर्ल्ड की बात चल रही है अभी, कौन से ईयर में, 1719 में।
उसके बाद इंडिया की अगर बात करो, अगर इंडिया की बात करें, it was done in, uh, first time, uh, done in Dhaka. Dhaka जो आपकी कहां पे है? बांग्लादेश, अनडिवाइडेड के टाइम पे, ठीक है, अनडिवाइडेड। अगर आपसे तो पूछा जाए first modern census in undivided India, that was in Dhaka and in 1830। और कौन कराने वाले थे? बाय हेनरी वॉल्टर, जिसे आप फादर ऑफ इंडियन census भी बोलते हो। कुछ बुक्स ये कहती है, अभी आगे और भी मैं बताता हूं। फिर बात आती है, वो मैंने आपको बताया अनडिवाइडेड का, इधर देखो मैंने लिखा हुआ है, लेकिन बात आती है इंडिया की अनडिवीजन के बाद पहली census, that is in 1872 by Lord Mayo, ठीक है, उस टाइम के विसरोय थे ये, आपने ये भी नोट डाउन करना है। लेकिन अगर एक और क्वेश्चन आ जाए, देखो तीन, आपने कंफ्यूज नहीं होना, ध्यान से सुनो, ये अनडिवाइडेड का पहला था, that is in Dhaka first census, लेकिन डिवीजन के बाद आपका 1872 में हुआ बाय लॉर्ड मायो। लेकिन अगर कंप्लीट census की बात करें, एक कंप्लीट census कब हुई? That is in 1881 by Lord Ripon. इसमें क्या थे, बड़े फ्लॉज थे, कुछ सही तरीके का census तो हुई लेकिन इसका कुछ डाटा इकट्ठा नहीं किया गया, कुछ एंड में रिजल्ट नहीं मिला। लेकिन जो एक कंप्लीट census हुई वो हुई 1881 में बाय लॉर्ड रिपन, ठीक है। उस टाइम में ही पहले census कमिश्नर भी चुने गए, तो पहले census कमिश्नर कौन थे? डब्ल्यू सी प्लॉडन, जिन्हें फादर ऑफ इंडियन census भी कहा जाता है। मैंने आपको ऊपर भी बताया इंडियन census के फादर कौन है? हेनरी वॉल्टर, लेकिन इधर मैं कह रहा हूं डब्ल्यू सी प्लॉडन। तो कंफ्यूज नहीं होना, jkssb वाले कुछ इस प्रकार के क्वेश्चन नहीं भी डालेंगे, अगर डालते भी हैं और दोनों ऑप्शन दिए हैं तो सजेस्टेबल ये है हेनरी वॉल्टर, क्योंकि फर्स्ट टाइम तो इन्होंने किया था, ठीक है। आपने दोनों ऑप्शन को याद रखना है, अगर दोनों ऑप्शंस आते हैं तो अनडिवाइडेड वाले को आपने ज्यादा प्रेफरेंस देनी है, ठीक है। फिर से एक बार मैं बता देता हूं, फर्स्ट हमारा census इंडिया में ढाका में हुआ जब अनडिवाइडेड की अगर बात करें, that is your in 1830 by Henry Walter. उसके बाद बात करते हैं 1872 में Lord Mayo, and the first complete, most important complete है, कंप्लीट वाला आपने याद रखना है, जिसके बाद हर साल के बाद, हर 10 साल के बाद हमारे census होने लगे, that is your 1881 by Lord Ripon, and first census commissioner भी इसी साल में चुना गया, that is your W C Plowden, father of Indian census. अब बात करते हैं 1961, एक और चीज आपने याद रखनी है, एक कमीशन बनाई गई, that is your registrar general and census commission of India by MHA, ministry of home affairs. कौन से साल में बनाई गई? 1961। क्यों बनाई गई? ये ही जो कमीशन है ये सारा census को देखेगी, census का लेखा जोखा देखेगी। अब आपने कमेंट सेक्शन में लिखकर बताना है कि इसके हेड ऑफिसर कौन है, क्योंकि अगर मैं ही सारा बता दूंगा आप सुनोगे सुनोगे एंड सुनोगे, जितने देर असाइनमेंट नहीं मिलेगी तब तक आपकी हरकत नहीं होगी, हरकत नहीं होगी, आपको कुछ पता नहीं चलेगा। तो मैं चाहता हूं कि आप जल्दी से सर्च कीजिए और गूगल में आपको सबसे ऊपर ही वो मिल जाएगा, और वो कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताना। अब कुछ ऐसे स्टूडेंट होंगे, इतने आलसी होंगे, उन्होंने सीधे कमेंट सेक्शन में देखना और अपने नोट्स में लिख देना। तो मैं यही सजेस्ट दूंगा, सर्च कीजिए, सर्च खुद करोगे तो याद रहेगा, ठीक है। तो अभी आपने कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। 1961 में ये आपकी ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, आप कह सकते हो। अब यही था आपके census के बारे में, होप की क्लियर होगा। ये सिंसियर वर्ड से बना, इसका मतलब ऐसा एस्टिमेट टर्म कॉइन करने वाले सर्वियस टूलियस थे। और first modern census in world USA in 1790, Dhaka में हुआ फर्स्ट census अगर अनडिवाइडेड इंडिया की बात करो। फर्स्ट कंप्लीट census की बात करो तो 1881, उसके बाद से हर 10 साल बाद हमारे census होने लगे। और उस टाइम के फर्स्ट census कमिश्नर कौन थे? डब्ल्यू सी प्लॉडन। और 1961 में एक ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई ताकि वो देख सके कि census हमारे इस इंडिया में कैसा है। That is your registrar general and census commission of India, formed by MHA। अगला आपका आता है फीचर्स, ठीक है, जो आपका सिलेबस में लिखा भी हुआ, साफ तौर पे लिखा है फीचर्स एंड फंक्शन, लेकिन मुझे ये आपका थ्योरेटिकल पार्ट आ जाता है, बस आपको इसकी हेडिंग याद होनी चाहिए क्या क्या है। फीचर में पहला पार्ट आता है स्पॉन्सरशिप, उसको कोई स्पॉन्सरशिप करने वाला चाहिए, ठीक है, क्योंकि आपको पता है census में आपका बहुत खर्चा होने वाला है, कोई एक ऑर्गेनाइजेशन चाहिए। मैं कहूं कि मैंने अब census करनी है, मैं तो कंगाल हो जाऊंगा, फिर भी बैंकरप्ट हो जाऊंगा, बैंकरप्ट से भी मुझे बैंक से भी लोन लेना पड़ेगा, तब जाके भी मैं इस देश की census नहीं करा पाऊंगा, ठीक है। तो वही कह रहा है स्पॉन्सरशिप होनी चाहिए। ये कोई वास्ट ऑर्गेनाइजेशन, कोई बड़ी फर्म, बड़ी ऑर्गेनाइजेशन ही कंडक्ट करा सकती है। और in India MHA are responsible for census, ministry of home affairs he census कराने के लिए रिस्पॉन्सिबल है। बाद में दूसरा इसका फीचर आता है डिफाइंड टेरिटरी। इसमें डिफाइंड टेरिटरी भी होनी चाहिए कि हाँ जनाब बताइए जे एंड के की कितनी है, हिमाचल प्रदेश की पॉपुलेशन कितनी है, हिमाचल प्रदेश में कितने मेल्स हैं, हिमाचल प्रदेश में कितनी फीमेल्स हैं, उधर कितना लिटरेसी रेट है। तो उधर हम एक डिफाइंड टेरिटरी की स्टडी करते हैं। उन्हें पता होना चाहिए अगर ये एक डिस्ट्रिक्ट है, कोई जम्मू डिस्ट्रिक्ट है, कश-, अ, श्रीनगर डिस्ट्रिक्ट है, कोई भी जो भी डिस्ट्रिक्ट है, उधर कहां तक उसका बॉर्डर कहां कहां तक आता है, हमने उधर तक ही कवर करना है। ये ना हो जाए दस हमने दूसरी डिस्ट्रिक्ट के उठा के जम्मू में डाल दिए, सांबा के दस घर हमने जम्मू में डाल दिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। उधर हमें पता होना चाहिए टेरिटरी के बारे में। नेक्स्ट बोलते हैं यूनिवर्सल यूनिवर्सलिटी, यूनिवर्सल होना चाहिए, that each and every individual should be considered without omission and duplication. ये नहीं कि मेरा मन किया मेरी इसके साथ दुश्मनी है मैं इसको नहीं लूंगा, ऐसा कुछ नहीं है, आपने हर एक को गिनना है। अच्छा ये तो मेरा बेस्ट फ्रेंड है, बेस्ट फ्रेंड को मैं दो बारी गिनूंगा, तो ऐसा भी कुछ नहीं है, हर एक इंसान को इक्वल राइट देना है census में। तो ये भी यूनिवर्सलिटी इसका मेन फीचर है। नेक्स्ट बोलता है डिफाइंड पीरियोडिसिटी, पीरियड की भी बात होती है, एक पीरियोडिसिटी के अकॉर्डिंग ही आपकी census होती है। ये नहीं कि पहले पीरियड में हमने 10 साल बाद की, दूसरे के बाद दो साल के बाद मेरा मन किया कि census कराने के तो करा दो, फिर पांच साल के बाद मन किया तो करा दो, फिर सात साल के बाद मन किया तो करा दो, लेकिन उसमें एक डिफाइंड पीरियोडिसिटी होनी चाहिए कि हाँ इतने साल के बाद ही census होगी। तो हमारे रिसेंट census कौन सा है, that is your 2011, 2021 में होनी थी, लेकिन कोरोना वायरस ने सब कुछ डिले कर दिया, तो census भी हमारा डिले कर दिया। नेक्स्ट बोलते हैं इंडिविजुअल यूनिट्स, इसके इंडिविजुअल यूनिट्स को हमने काउंट करना है, हर एक यूनिट को हमने काउंट करना है, must be collected separately for each individual. Compilation and publication most important है ये कि आपने census तो कर ली, ठीक है, जरूरी नहीं है कि एक ही इंसान पूरा का पूरा census करता है, इसके लिए एक पूरी टीम बनाई जाती है, टीम में भी पता कितने, पता नहीं कितने हजारों मेंबर्स होंगे, हजारों इंप्लॉयज होंगे जो घर घर जाके इसका इकट्ठा करेंगे। अब इसका census का मेन मकसद बनता है कि इसे प्रॉपर कंपाइल भी किया जाए, कंपाइल करने के बाद इसे पब्लिक भी किया जाए। जैसे कि आगे मैं आपको जो डाटा बताने वाला हूं वो आपको पब्लिकली डाटा बताऊंगा कि जो गवर्नमेंट ने इशू किया वो डाटा बताऊंगा, ठीक है। तो इसका मेन फीचर अगला क्या आता है, compilation and publication. Next most important factor that is your de facto and de jure enumeration, ठीक है। ये दो वर्ड मैं आपको अच्छी तरह समझा देता हूं होते क्या हैं, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। एक एग्जाम में मैंने ये क्वेश्चन देखा भी था, that is your de facto, what is de facto, ठीक है। तो ये ऐसे दो टूल हैं जो हमें डबलिंग से बचाती है, ठीक है। बस इसमें डिफरेंस क्या है वो मैं आपको बताता हूं। एक होता है de facto and the another one is de jure. De facto क्या है, it tells the people based on their local address which not be their legal residential status. It consider the place where a person spends the night of the day. अब क्या होता है, कुछ कुछ लोग क्या होते हैं पूरा दिन और कहीं पे रह रहे होते हैं, रात को सोने और कहीं जाते हैं, तो इससे हो सकता है हम सुबह उधर census करने जाएं, उधर उसको भी काउंट कर लें, रात को और कहीं वो हम काउंट करने जाएं तो वो उधर सोया हो, उधर से उसकी डबलिंग हो जाएगी। तो इस मेथड में अगर हम डी फैक्टो फॉलो कर रहे हैं तो डी फैक्टो में हम पूछते हैं जनाब आप सोते कहां हैं, आप जिस घर में सोते हैं हम उधर का ही आपका डाटा डालेंगे। ठीक है, डी फैक्टो में क्या पूछा जाता है, आप सोते कहां पे हैं। और डी ज्योर में देखा जाता है कि आपके कागजों में कहां का एड्रेस है। ठीक है, आपका लीगल एड्रेस क्या है। ठीक है, डी ज्योर में आपने याद रखना है आपका लीगल एड्रेस को प्रेफरेंस दी जाती है। एंड the de facto में आपकी पूछा जाता है कि हां जनाब आप कहां पे नाइट स्पेंड करते हैं, ठीक है, कहां पे सोते हैं। होप कितना क्लियर होगा। अब बात करते हैं फंक्शन। फीचर यही थे, आपने फीचर के पॉइंट लिख लेने हैं और थोड़ा थोड़ा जो मीनिंग आपको लगता है वो आप लिख लो, जो आपको सरल भाषा में हिंदी में भी लिख सकते हो। ठीक है, मेन चीज होती है कि आपको समझ आनी चाहिए। नेक्स्ट बोलते हैं फंक्शन। इसके फंक्शन क्या है? फंक्शन तो हर जगह है। अब अगला फंक्शन मैं, पहला फंक्शन मैं बताऊं, मैं आपको पढ़ा रहा हूं, ठीक है, आपको डाटा बता रहा हूं। अभी मैंने आपको बतानी है आगे कितनी पॉपुलेशन है, कितने मेल है, कितने फीमेल है, कितने अर्बन में रहते हैं, कितने रूरल में रहते हैं। तो पहला फंक्शन तो यही हो गया कि आपको एजुकेशन प्रोवाइड करने में मदद करता है। बोल सकते हैं कि नहीं बोल सकते? हाँ जी सर, बोल सकते हैं। तो यही है पहला फंक्शन, इधर लिखा है utility in administration and policy. Policy बनाने में, एडमिनिस्ट्रेशन करने में ये मदद करती है। हमें उधर पता चलता है, अच्छा जनाब इधर इतना बच्चा रहता है तो इतनी एजुकेशन, इतने इधर स्कूल खुलने चाहिए। अच्छा जनाब इधर इतने लोग रहते हैं तो इतनी हॉस्पिटल भी होने चाहिए, इतने वेलफेयर फैसिलिटीज भी हमें प्रोवाइड करनी चाहिए, इतनी हाउसिंग फैसिलिटीज भी प्रोवाइड करनी चाहिए। तो हमें ये census से ही पता चलता है इस इलाके की इतनी पॉपुलेशन है तो हमें इतना बड़ा घर इधर हॉस्पिटल खड़ा करना है कि नहीं करना। ठीक है, तो आप कह सकते हो ये आपको एडमिनिस्ट्रेशन और पॉलिसी मेकिंग में मदद करता है। नेक्स्ट बोलते हैं information of geographic distribution of people. हमें वो बताता है जो पीपल की डिस्ट्रीब्यूशन है, उनके साइज के बारे में, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में, उसके बारे में इंफॉर्मेशन देता है। यूटिलिटी ऑफ रिसर्च पर्पस, अब मैंने रिसर्च ही की तो आपको आगे पढ़ा रहा हूं, तब जाके हम कह सकते हैं कि वो रिसर्च में भी मदद करता है। बिजनेस एंड इंडस्ट्री में मदद करता है। उसने पता करना है कि हां मैं जे एंड के में इस प्रोडक्ट की सप्लाई करनी है, मेरा जे एंड के के बाहर नहीं बिकने वाला ये वाला प्रोडक्ट। तो बिजनेसमैन क्या करेगा, वो कहेगा अच्छा जे एंड के की इतनी पॉपुलेशन है तो मैं इतनी प्रोड्यूस करूंगा।
J&K की पॉपुलेशन अगर एक करोड़ है, वो प्रोड्यूस कर गया पांच करोड़, तो इसका चार करोड़ तो वेस्ट ही जाएगा, है ना। तो उधर से इसको इंफॉर्मेशन मिलेगी, उधर से इसे पता चलेगा कि हाँ इधर इतने मेल्स हैं तो मैंने ये मेल प्रोडक्ट इतने ही बनाने हैं, इतने इधर फीमेल्स हैं तो फीमेल प्रोडक्ट मैंने इतने ही बनाने हैं। तो आप कह सकते हो बिजनेस एंड इंडस्ट्री में मदद करता है। उसे पता चलता है कितनी लेबर है इधर, J&K में कितनी लेबर है, झारखंड में कितनी लेबर है, छत्तीसगढ़ में कितनी लेबर है। कहां से पता करेगा बिजनेसमैन? census से। प्लानिंग में मदद करती है, इलेक्टोरल रोल्स में मदद करती है। इस पॉइंट से मुझे हंसी आ गई। अब जैसे इलेक्शन आएंगे, घर घर आ जाएंगे, अच्छा जनाब आपका बेटा 18 पार हो गया है, जल्दी से बना लीजिए इसका कार्ड, और वो कार्ड बिना फॉर्मेलिटी के घर पे पांच दिन में आ भी जाता है। ठीक है, ये ये चीज बड़ी जल्दी बनती है आपके इलेक्टोरल रोल्स। तो ये इलेक्टोरल रोल्स में भी मदद करती है। That is your how much population is able to vote, कितने लोग वोट दे सकते हैं। होप की क्लियर होगा census के बारे में। अब हम पढ़ेंगे census 2011, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट हो, इसी के रिलेटेड आपको क्वेश्चन आने वाला है। हमारा लेटेस्ट census कौन सा है सर? 2011, 2021 होना था ऐसे, लेकिन कोविड ने सब कुछ आगे की ओर कर दिया, आ, कुछ उसे टाल दिया, उसको डिले कर दिया, तो इसलिए हम इसमें पढ़ेंगे 2011 का, जो आपका लेटेस्ट है अभी। अब मैं स्टार्टिंग में आपको क्लियर कर देना चाहता हूं। देखो, हम रेजिडेंट हैं J&K के, ठीक है, तो 2011 के टाइम पे हम एक स्टेट थे, not not a UT. तो आप ये मत बोलना सर नहीं ये J&K है ये यूटी है। मैं आपको 2011 के प्रोस्पेक्ट से पढ़ा रहा हूं, ना कि 2019 या 20 के प्रोस्पेक्ट से। जो 19 और 20 का प्रोस्पेक्ट है वो एक एस्टिमेट होता है, वो एक्यूरेट इंफॉर्मेशन नहीं होती। अगर आप गूगल पे सर्च करोगे 2019 की कितनी पॉपुलेशन है तो वो बता देगा आपकी पॉपुलेशन होगी है एक वन, वन थर्टी फाइव करोड़, लेकिन अगर एक्चुअल माना जाए तो 121 करोड़ ही है अकॉर्डिंग टू census 2011। 135 करोड़ हम एस्टिमेट मान रहे हैं, एक्यूरेट नहीं पता हमें, ठीक है। तो ये इंफॉर्मेशन हमारे लिए रेलिवेंट नहीं है, मैं आपको 2011 का बता रहा हूं, तो आपने उसको ध्यान रखना है। तो स्टार्टिंग में मैंने आपको बता दिया। अब बात करते हैं 2011 का census, जो मेन पहला क्वेश्चन इधर से बनता है, दैट ये आपका कौन सा census था? ये आपका था फिफ्टींथ census ऑफ इंडिया। इंडिया का कौन सा census है? पंद्रहवां। लेकिन इंडिपेंडेंट इंडिया का कौन सा था? सेवेंथ।
अगर तो उधर सिर्फ इंडिया लिखा होगा तो फिफ्टींथ, अगर साथ में इंडिपेंडेंट वर्ड भी लिखा होगा तो आपने बताना है सर ये सेवेंथ census था इंडिया का आफ्टर इंडिपेंडेंस। अब हर एक census का अपना अपना मोटो होता है। 2011 का क्या मोटो था? 2011 का मोटो था आर census आर फ्यूचर, हमारी जनगण हमारा भविष्य, हिंदी में अगर बात करूं, ठीक है। तो 2011 का मोटो था आर census आर फ्यूचर। घबराओ मत, इसकी पीडीएफ मैं आपको TELEGRAM पे प्रोवाइड कर दूंगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए। फिर साथ में जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया, अगर मैं census कराने गया मेरे पास पैसों की कमी हो जाएगी, कमी क्या, मुझे लोन के नीचे दबना पड़ेगा, उसके उसके बाद ही मैं census करा पाऊंगा। तो इधर टोटल कॉस्ट कितनी होगी 2011 की टोटल कॉस्ट लगी 2200 करोड़ या 22 बिलियन भी कह सकते हो। आपको पता है ना, जो होता है, जो एक बिलियन होता है वो कितने करोड़ के बराबर होता है, डैट 100 करोड़, ठीक है। तो इधर से आप देख सकते हो मैंने दो जीरो कैंसिल कर दिए, तो इधर बिलियन में कितना हो गया, 22 बिलियन। तो दोनों में से जो भी ऑप्शन मिलेगा आपने वो चूज कर लेना। फिर बात करते हैं पर कैपिटा एक्सपेंडिचर कितना आया। इंडिया ने क्या किया, ये जो आपकी 2200 करोड़ था, 2200 करोड़ को इन्होंने डिवाइड कर लिया 125 करोड़ जितनी भी इनकी जनसंख्या थी, इन्होंने एंड में जितनी पॉपुलेशन निकाली, तो उधर से पता चला एक बंदे को कवर करने में 18.19 रुपीस लग गए, 18.19, ठीक है। तो ये भी आप उधर से आपका क्वेश्चन बन सकता है। ये कुछ डाटा बता रहा हूं, ये आपको थोड़ा सा लर्न करना पड़ेगा, थोड़ा सा देखो करना पड़ेगा आपको। इसके ना आसपास याद रखो, ये बिल्कुल पॉइंटेड वाला भी याद नहीं रखना 18.19, आपने बस ये याद रखना है कि हाँ 18 रुपए के आसपास लगा था, ठीक है। बाकी ये तो टोटल कॉस्ट तो पता होनी चाहिए। फिर बात आती है टोटल पॉपुलेशन कितनी निकाली इन्होंने। टोटल पॉपुलेशन वो जनाब कहते हैं 2011 1210, ये पूरा याद करने की जरूरत नहीं है, ये मैंने एक्यूरेट वो पूरी एक्यूरेट लिखी है। अब ये आपको डाटा तो पता होगा, हमारे मोदी जी हर स्पीच से पहले ये बोलते हैं मेरे प्यारे देशवासियों, 121 करोड़ के देशवासियों, तो उधर से ही आपने पता करना है हमारी जनसंख्या कितनी है, 121 करोड़, ठीक है। ये जो मैंने नीचे ब्रैकेट में क्या लिखा है, जो अगर पूरे वर्ल्ड की बात की जाए, पूरे अर्थ की बात की जाए, 17.5% है। मतलब हमारे इंडिया की जो पॉपुलेशन है पूरे वर्ल्ड से कंपेयर किया जाए, पूरे वर्ल्ड की अगर फॉर एग्जांपल है 1000 करोड़, ठीक है, बात ऐसे कर रहा हूं, मुझे एग्जैक्ट पता नहीं है वर्ल्ड की, तो वर्ल्ड की अगर 1000 करोड़ है तो 1000 करोड़ का 17.5% इंडिया की है।
बाकी जो बच गया आप कह सकते हो 82.5% वो पूरे वर्ल्ड की है। इंडिया अकेला सतारह पॉइंट लेके बैठा हुआ। आपको पता है हमारा India second most populous country है, जो आने वाले कुछ सालों में चाइना को पीछे छोड़ देगा और टॉप मोस्ट हो जाएगा। तो उस कारण हमारा 17.5% वर्ल्ड पॉपुलेशन से रिलेट करता है। और साथ में इस दुनिया में जितने भी छह इंसान हैं, छह में से एक इंसान इंडियन होगा, छह में से कोई एक इंसान इंडियन होगा, यह भी कहा जाता है, क्योंकि हमारे देश की पॉपुलेशन इतनी है। आपको एक और एक इंटरेस्टिंग फैक्ट बताता हूं, हमारा जो यूपी है, यूपी अकेला ही ऐसा है जो बाकी कंट्रीज, ठीक है, बाकी कंट्रीज ही क्या, आप रशिया की बात ले लो, रशिया जो इंडिया से सात गुना बड़ा है, सात गुना बड़ा है इंडिया से साइज में, लेकिन हमारे यूपी की पॉपुलेशन रशिया से ज्यादा है। हमारे यूपी, यूपी एक स्टेट, स्टेट की पॉपुलेशन सिर्फ और सिर्फ रशिया से ज्यादा है। ये देखो, ये फैक्ट आपका, ठीक है। तो फैक्ट चलो वो उसको थोड़ा साइड पे रखते हैं, उसको हम आगे पढ़ेंगे और डिटेल में। अभी हम census की बात कर लेते हैं। होप कितना क्लियर होगा टोटल पॉपुलेशन। अब बात करते हैं 2011 के census कमिश्नर कौन थे, सीएम, ठीक है, ऐसे याद आपने रखना है, सीएम चीफ मिनिस्टर, ठीक है, सीएम इनका असली में नाम था, आपको बस याद करने के लिए मैं बोल रहा हूं सीएम चंद्रमौली, ये भी आपसे उधर पूछा जा सकता है। Who was the census commissioner of India at the time of census 2011। फिर बात करते हैं ग्रोथ रेट। इंडिया ने हर 10 साल बाद हमारी census होते हैं। 2011 से एक से लेकर 2011 में कितनी ग्रोथ रेट दिखाई, दैट इज योर 17.6%। आप कह सकते हो 17.5 इधर मैंने लिखा है, इससे बस एक परसेंट, पॉइंट वन ज्यादा। और 18 करोड़, इस 10 साल में हमारी कितनी पॉपुलेशन बढ़ी थी, 18 करोड़। 2001 से लेकर 2011 तक हमारी कितनी पॉपुलेशन बढ़ी, 18 करोड़। ये आपने नोट डाउन करना है। अब पढ़ते हैं 2011 का जो census था उसको दो फेजेस में कंडक्ट किया गया, ठीक है, आपने ये नोट डाउन करना है। पहला फेज था housing listing and the another one is population enumeration. Housing listing क्या थी, पहले हर एक घर की लिस्ट बनाई गई कि हाँ इधर इतने घर हैं एंड सो ऑन, इधर इतने इंसान है, बस ये लिस्ट बनाई गई। वो कब क्यों किया गया, उसका टाइम पीरियड था 2010 में कर दिया गया था, अप्रैल से लेकर सितंबर 2010 तक। फिर उसके बाद उन्हें एनुमरेट किया गया 9 से लेकर 28 फेब तक। तो ये दो फेसेस इसके आपने याद रखने हैं। पहला फेज था house listing, another one is population enumeration, ठीक है। तो घबराओ मत, ये मत सोचो कि इतना डीप हो गया तो एग्जाम देना है तो आपको डीप तो पढ़ना पड़ेगा। अब 2011 का बेस्ट परफॉर्मर कौन था, बेस्ट अवार्ड किसे दिया गया? That is your Kerala. वो आपको पता है केरला की लिटरेसी रेट अच्छा था, केरला का आप कह सकते हो आपका सेक्स रेशियो अच्छी थी, उसके कारण इसे बेस्ट परफॉर्मर कहा गया। हाँ जनाब, आपने बेस्ट परफॉर्मेंस दी है, आपको अवार्ड दिया जाता है। लेकिन ऐसी कौन सी स्टेट थी जिसे वर्स्ट परफॉर्मर का नाम दिया गया? That is Bihar. 2011 की बात कर रहा हूं मैं, ठीक है, नोट डाउन कर लो। अब आपका एक और क्वेश्चन आता है जो आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है, ध्यान से सुनना। आपको पता है हर 10 साल बाद census होते हैं, कितने बार मैं बता चुका हूं। अब हर 10 साल में एक ऐसा ही डिकेड आया जिसमें हमारी ग्रोथ रेट में कमी दिखी, माइनस आया, that is your 1911 से लेकर 21 तक। इस टाइम पे आपको पता है वर्ल्ड वॉर हुई फर्स्ट, इस टाइम पे फेमाइंस आए थे, एपिडेमिक्स आए थे, उसके कारण ये ऐसा इकलौता पीरियड है इंडिया की हिस्ट्री का जहां पे हमारी ग्रोथ रेट क्या थी, माइनस में थी, हमारी पॉपुलेशन घटी थी, बढ़ने के बजाय घट गई थी। तो इसको भी आपने नोट डाउन करना है। अब कुछ इसके फैक्ट्स पढ़ते हैं, कुछ इसके स्टैट्स पढ़ते हैं कि हमारा रिजल्ट क्या निकला census कराने का। इधर से आपको पता चल गया होगा census कौन कराने वाला था, कौन census कमिश्नर था, 2011 में कितनी ग्रोथ रेट हुई, कितने फेसेस में हुआ, उसके बाद बेस्ट परफॉर्मर और वर्स्ट परफॉर्मर। अब हम पढ़ेंगे census से रिजल्ट क्या निकला, ठीक है, क्योंकि आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है और आपसे पूछा भी गया क्लास फोर्थ के एग्जाम में, मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा। पहला बोलता है हाईएस्ट पॉपुलेशन। पहले हम बात करते हैं ऐसी कौन सी इंडिया की स्टेट है जहां पे सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है। तो इसे हम स्टेट वाइज के प्रोस्पेक्ट से भी पढ़ेंगे और यूटी वाइज के प्रोस्पेक्ट से भी पढ़ेंगे। घबराओ मत, आपको इधर से मैं सब कुछ याद करा के लेके रहूंगा। तो पहला बोलते हैं सबसे ज्यादा पॉपुलेशन किसकी थी। आपने याद रखना है, हमारे अगर इंडिया की बात की जाए वर्स्ट परफॉर्मर हमारे ईस्ट साइड की थोड़ी सी कंट्रीज मानी जाती है, नॉर्थ ईस्टर्न आप कह सकते हो, that is your Bihar आ जाती है इनमें, इनमें आपकी यूपी आ जाती है, जो छत्तीसगढ़ आप कह सकते हो। इस, इस साइड की जो स्टेट्स हैं ये थोड़ी सी इधर इनकी पॉपुलेशन ज्यादा है, इधर का इनका लिटरेसी रेट थोड़ा सा ज्यादा है, इलिटरेसी रेट सॉरी कह सकता हूं, ठीक है, उसके कारण इन्हें वर्स्ट परफॉर्मर कहा गया। तो आपने उधर से देखना है किस चीज की बात हो रही है, हाईएस्ट पॉपुलेशन की बात हो रही है, पॉपुलेशन इसी साइड की सबसे ज्यादा होगी, तो इस साइड में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन किसकी थी, यूपी की। अभी मैंने आपको बताया यूपी रशिया से भी ज्यादा पॉपुलेशन का नाता रखता है, ठीक है। तो कितनी पॉपुलेशन थी, 19 पॉइंट समथिंग है, लेकिन इसको आपको याद नहीं करना, आपने इसकी राउंड फिगर याद रखनी है, that is your 20 crore.
Which is preceded by Maharashtra. Second number पे महाराष्ट्र जिसकी 11 करोड़ है, देखो 9 करोड़ का फर्क है फिर भी। उसके बाद आता है बिहार, ठीक है। वैसे तो अगर आपको तीनों लर्न करने में प्रॉब्लम है तो आप बस फर्स्ट ही याद रखिए, यूपी उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा है, और लीस्ट पे सबसे कम कहां पे है, that is your Sikkim. State की बात चल रही है अभी, यूटी की बात नहीं चल रही। सबसे ज्यादा पॉपुलेशन यूपी में, सबसे कम सिक्किम में। अगर मैं यूटी की बात करूं, यूटी में आपको पता है दिल्ली ही होगी हमारी राजधानी, कैपिटल, ठीक है। यूटीज आपको पता है हमारे इधर जो 8 यूटीज है। उसके बाद सबसे टॉप पे दिल्ली है, अभी 8 है लेकिन उस टाइम पे तो 7 ही थी। दिल्ली के बाद हमारी आती है लक्षद्वीप, लीस्ट, ठीक है। ये जो मैंने एरो बनाया ना, ये इसका मतलब है ये लास्ट। टॉप पे आपकी दिल्ली, लास्ट में आपकी लक्षद्वीप। लक्षद्वीप भी एक अच्छी आ, मानी जाती है, मैं कहूंगा कि एक अच्छी यूटी है। तो उस कारण आप इसको ऐसे याद रख सकते हो कि उधर कम पॉपुलेशन थी। कितनी पॉपुलेशन आप देख सकते हो, सिर्फ और सिर्फ 64,000, 64,000 कुछ भी नहीं होता, ठीक है। अगर आपसे उधर पूछा जाए सबसे कम पॉपुलेशन कहां पे है, अगर तो उधर स्पेसिफाइड कुछ नहीं है तो लक्षद्वीप को आपने सबसे पहले पूछना है। अगर हम दोनों को इकट्ठे पढ़ें, स्टेट और यूटीज को अगर हम इकट्ठे पढ़ते हैं तो लक्षद्वीप, लक्षद्वीप में सिर्फ और सिर्फ 64,000 है। लेकिन अगर स्टेट बोला हुआ है तो सिक्किम, ठीक है। होप कितना क्लियर होगा। अब बात करते हैं ऐसी कौन सी डिस्ट्रिक्ट है जिसकी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है, that is your Thane. Thane कहां पे है? महाराष्ट्र में। और सबसे कम दिबंग वैली इन अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। तो होप की याद हो गया होगा। अभी फिर से एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सर पॉपुलेशन सबसे ज्यादा हमारे यूपी में है, अगर मैं स्टेट की बात करूं सबसे कम हमारे सिक्किम में है। यूटी की बात करूं सर सबसे ज्यादा दिल्ली में है, सबसे कम बात करूं तो लक्षद्वीप में है। अगर एज ए होल की बात करूं तो लक्षद्वीप में है। लक्षद्वीप में तो सिर्फ और सिर्फ 64,000 बंदा है, वो तो कुछ भी नहीं होता। उसके बाद बोलते हैं लिटरेसी रेट। लिटरेसी रेट के बारे में मैंने आपको बताया था DEMOGRAPHY में। लिटरेसी रेट वो है 7 साल से बड़े बच्चे जो सेवन से सेवन, ठीक है, सिक्सटी नहीं सेवन, जो 7 साल से बड़े हैं और वो कोई भी एक लैंग्वेज पढ़ या लिख सकते हैं, उन्हें हम बोलेंगे लिटरेट। तो इंडिया की 2011 में लिटरेसी रेट कितनी आई? 74.04, और इससे पहले वाले CENSUS की कितनी थी? 64.8 थी। आप देख सकते हो 9.21 की जंप बजी है, और ये बड़ी अच्छी बात थी। पहले क्या होता था, वुमेन्स को आगे नहीं भेजा जाता था, वुमेन्स को पढ़ाई पे रोक लगाया हुआ था बड़े से, उनके पास शादियां करा दी जाती थी। लेकिन इस डिकेड में थोड़ा सा सोच में बदलाव आया, अब लोग गर्ल्स को भी पढ़ाने लगे। तो क्या हुआ, 9.21% की हमने जंप मारी, और ये बड़ी अच्छी बात है मैं कहूंगा।
तो आपने 2011 की अगर लिटरेसी रेट पूछी जाए, आपने उधर बताना है 74%, 0.04 याद करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब बात करते हैं स्टेट वाइज। स्टेट वाइज तो आपको याद होगा, ये तो आपको न्यूज में भी कितनी बार सुनने को मिल जाता है, आपको ये भी पता होगा कि जो साउथ की स्टेट्स है these are best, south की स्टेट सबसे बेस्ट है। तो पहले नंबर पे आ जाती है आपकी केरला, जिसकी 93.91%। उधर आप सब्जी लेने भी जाओ तो सब्जी वाला भी इंग्लिश में बात करता है। फिर लास्ट आपकी आ जाती है बिहार। मैंने आपको बोला ये जो ईस्ट नॉर्थन स्टेट्स है ये वर्स्ट परफॉर्मर थी, उसके कारण आप मान सकते हो कि लिटरेसी रेट भी बिहार में सबसे कम थी। लिटरेसी मैंने अभी आपको ऊपर क्या बोला, मैंने आपको क्या बोला, लक्षद्वीप एक बड़ी अच्छी यूटी है, लक्षद्वीप की पॉपुलेशन कम है, अच्छी बात है ना, पॉपुलेशन उधर कम होगी तो अच्छी बात है, जितनी कम जनसंख्या उतनी अच्छी बात है। वैसे ही लिटरेसी रेट की बात करो, लिटरेसी रेट जितना ज्यादा होगा उतना अच्छा, तो लिटरेसी रेट में लक्षद्वीप सबसे आगे, that is your 92.28%, और दादर एंड नागर हवेली सबसे नीचे, ठीक है। होप की क्लियर होगा। अब आगे बात करते हैं सेक्स रेशियो की बात करते हैं। सेक्स रेशियो के बारे में मैंने आपको बताया था total number of females per thousand males. अगर 2001 का डाटा देखा जाए तो सेक्स रेशियो था 933, इसमें भी हमें बढ़ोतरी हुई, that is your 940 हो गया 2011 में। 2011 में हमारा कितना था सेक्स रेशियो 940। अगर स्टेट वाइज देखो, केरला मैंने आपको बोला, केरला के आपके बारे में पता है, उधर वुमेन ज्यादा है as compare to man, and इधर भी आपका वर्स्ट परफॉर्मर हरियाणा आ गई, ठीक है, 879। यूटी वाइज बात की जाए तो पुडुचेरी, उधर हजार से ज्यादा, उधर उधर भी वुमेन ज्यादा है, and Daman and Diu is the worst performer, that is your 1616, ठीक है। अगला आता है density of population. Population density मैंने आपको बताया था एक स्क्वायर किलोमीटर में कितने इंसान रह रहे हैं। इसमें एक बड़ा ऐसा अच्छा डाटा है, आप खुद हैरान हो जाएंगे, अभी मैं बताता हूं। इंडिया की डेंसिटी थी 382 स्क्वायर किलोमीटर, मतलब कि अगर आप एक किलोमीटर इधर से जाएं, एक किलोमीटर इधर जाएं, एक किलोमीटर इधर जाएं, एक किलोमीटर इधर जाएं, इसके अंदर कितने इंसान रह रहे हैं 382। अगर इंडिया की बात की जाए, मतलब कि आप कह सकते हो total population upon total area, इन दोनों को अगर डिवाइड कर दो तो आपको पता चल जाएगा कितनी डेंसिटी है। तो इंडिया की कितनी डेंसिटी है 382। अगर स्टेट वाइज बात की जाए, देखो डेंसिटी जितनी ज्यादा होगी उतना बुरा है, मैंने बताया ना आपको। उधर भी आप देख रहे हो बिहार टॉप पे कर रहा है 1106, Bihar is a worst performer. West Bengal 1028, और लास्ट में आपका आता है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में एक स्क्वायर किलोमीटर के अंदर आपको 17 लोग ही मिलेंगे, 17% ही मिलेंगे।
अब जो एक इंटरेस्टिंग फैक्ट मैं आपको बताने वाला हूं, इधर आप दिल्ली का फैक्ट देख के हैरान हो जाएंगे। अगर यूटी की बात की जाए, टॉप पे है दिल्ली, और दिल्ली के एक स्क्वायर किलोमीटर में ग्यारह हजार बंदा रह रहा है। बिहार का देख रहे हो एक हजार है और इधर ग्यारह हजार है। मैंने आपको पहले भी बताया था DEMOGRAPHY के बारे में टॉपिक में। उधर फ्लैट सिस्टम चलता है, आप देख सकते हो इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं, तो आप कह सकते हो कि इतनी बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स में भी कितने लाखों लोग रह रहे हैं। उसके कारण दिल्ली आपने मैप में देखा होगा बिल्कुल पॉइंटेड साइज है, उसके कारण हम कहेंगे उधर ग्यारह हजार लोग हैं एक किलोमीटर के दायरे के अंदर। और स्टे यूटी में वर्स्ट परफॉर्मर है अंडमान एंड निकोबार 46। नेक्स्ट हम बात करते हैं, होप कि आपको इतना क्लियर हो गया होगा। इसके बाद हम बात करते हैं डिकेडल ग्रोथ रेट, ठीक है, अभी जे एंड के की बात में पढ़ते हैं। Decadal growth rate, decadal growth rate मतलब एक डिकेड में आपने कितनी जंप मारी, कितनी ज्यादा पॉपुलेशन आपकी बढ़ी, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया, इंडिया की अगर मैं बात करूं, हमने ऊपर बात की थी अभी, that India की अगर एज ए इंडिया होल बात की जाए तो ग्रोथ रेट थी 17.6, 18 करोड़ की हमने जंप मारी थी। लेकिन अगर स्टेट वाइज देखा जाए, ठीक है, ये आपको फोर्थ क्लास के एग्जाम में आया है, स्टेट वाइज देखा जाए that is your Meghalaya, सबसे ज्यादा डिकेडल ग्रोथ किसने शो की? मेघालय ने शो की। और सबसे कम किसने शो की? नागालैंड ने, ठीक है। और सबसे कम कहां पे थी? नागालैंड में। ये आपको क्वेश्चन आ चुका है, आप क्लास फोर्थ का देख सकते हो। फिर बाद में यूटी वाइज की अगर हम बात करें, ठीक है, यूटी वाइज में दादरा एंड नागर हवेली, ये तो 50% की जंप मार गया था, 55 के राउंड है मेरे हिसाब से इसकी, तो दादरा एंड नागर हवेली 50% की जंप मार गया था, ठीक है। और सबसे कम थी लक्षद्वीप में। होप की क्लियर होगा इतना। फिर अब अपना लास्ट चीज पढ़ लेते हैं आज, वैसे थोड़ी लेंथी हो गई है लेकिन पढ़ना पड़ेगा गाइस, मेहनत करोगे तो तभी फल मिलेगा, मैं आपको कह रहा हूं। तो ये डाटा जो है मैंने खुद मेहनत करके इतना ढूंढा है आप सभी के लिए, अब आपका फर्ज बनता है कि सिलेक्शन लाई जाए। तो क्या आ रहा है, census ऑफ जे एंड के भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, हम जे एंड के के निवासी हैं। तो क्या कह रहा है जे एंड के के census 2011 में हमारी पॉपुलेशन कितनी है? 1.25 करोड़। हमारी पॉपुलेशन कितनी है? 1.25 करोड़। अगर इधर की सेक्स रेशियो की बात की जाए 889, 900 के अराउंड है, ठीक है, 889 आपने याद रखनी है। और साथ में डेंसिटी, चलो हमारे इधर नॉर्मल है, हम कह सकते हैं कि ठीक है डेंसिटी इधर, इधर के लोग थोड़े कम ही हैं, हमारे इधर एरिया ज्यादा है, that is your 56। ये 2011 का बता रहा हूं, 2021 में हम यूटी बन गए हैं, हमारी थोड़ी सी डिवीजन भी हो गई है, तो वो आने वाले चांसेस हैं कि कम हो जाए, ज्यादा हो जाए डेंसिटी, ऑब्वियसली बात है क्योंकि हमारे पास एरिया कम हो गया है। लद्दाख में लोग कम ही रहते हैं, लेकिन हमारे जे एंड के, कश्मीर, जम्मू में लोग बड़े ज्यादा रहते हैं और हमारा एरिया कम हो गया।
तो लिटरेसी रेट की अगर बात करूं तो इधर लिटरेसी रेट है 67.16। 16 याद करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ 67 याद रखो, ये इनफ है आपके लिए, ठीक है। तो ये था कुछ डाटा जो आपको याद रखना है। आपको मैंने बता दिया है, आपको ज्यादा आसान तरीके से इसी हिसाब से याद करना है। जो आपके वर्स्ट परफॉर्मर थे वो हमारे नॉर्दर्न ईस्टर्न कंट्रीज थी, और जो हमारे बेस्ट परफॉर्मर थे that is your southern countries आप कह सकते हो। बेस्ट परफॉर्मर आपके केरला वगैरह, तमिलनाडु भी बेस्ट परफॉर्मेंस में गिनी जाती है, ठीक है। तो ये आपने ऐसे याद रखने हैं। इधर मैंने आपको सारा डाटा बता दिया है, कल रात को बैठ के मैंने पूरी census की पीडीएफ सर्च सूच करके इधर से सब कुछ सारा डाटा आपको बता दिया। होप कि आपको सब कुछ क्लियर हो गया होगा। अगर अभी भी आपको क्लियर नहीं हुआ, मैं आपको यही सजेशन दूंगा, आप इस जितना इसकी मैं पीडीएफ आपको TELEGRAM पे प्रोवाइड कर दूंगा, इसकी आप प्रॉपर पहले नोट्स बना लीजिए, उसके बाद थोड़ा सा टाइम दीजिए इसको, ठीक है। कुछ पाने के लिए कुछ खोना भी पड़ेगा, ये बात याद रखना। तो उसके लिए थोड़ा सा टाइम दीजिए, आपके इधर से भी चार नंबर पक्के मैं आपको गारंटी देता हूं अगर आप इस पर थोड़ी सी मेहनत करोगे। मैंने आपको पहले ही बताया था, बताया था ये आपका स्टैट्स का भी एक कॉमन टॉपिक है और जीके का भी कॉमन टॉपिक है। तो मैं चाहता था कि आपका जल्द से जल्द सिलेबस खत्म हो, तभी मैंने ये एक लॉन्ग वीडियो बनाई। आपको पता है मेरे चैनल पे मैं नहीं चाहता कि मैं लॉन्ग वीडियोस बनाऊं, मेरा थर्टी मिनट्स के अराउंड ही रहता है लेक्चर आपको पढ़ा दिया जाए, क्योंकि उससे ज़्यादा आसानी से गैदर होती है। लेकिन आज का मैंने सोचा कि पूरा का पूरा लेक्चर आपको इसी में कंप्लीट करा दिया जाए। तो अब मेरा नेक्स्ट टारगेट रहेगा आपको प्रीवियसली आस्क्ड क्वेश्चन कराया जाए ऑफ demography and census, जिसमें मैं अराउंड 40 टू 50 MCQ आपके लिए लगाऊं। घबराओ मत, ज्यादा से ज्यादा MCQ करेंगे और एंड में सिलेक्शन भी लेके आएंगे। तो आज के लिए गाइस हम इतनी रखते हैं वीडियो। होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक बटन को जरूर दबाइएगा, अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कीजिएगा ताकि सभी को इसका फायदा हो सके। जो हमने ये इनिशिएटिव उठाया है सभी इसका फायदा उठा सके। तो thank you guys, have a good day and enjoy your day guys.